Subscribe कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class 10 history का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है the rise of nationalism in Europe. आज की इस वीडियो में हम लोग इसका इंट्रो देखेंगे और आज की इस वीडियो में हम लोग एक पेंटिंग के बारे में देखेंगे जो कि यहाँ पे बनाई गई थी लोगों के अंदर नेशनलिज्म की भावना को जगाने के लिए। और इसी के साथ साथ आज के ये वीडियो देखने के बाद आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि नेशनलिज्म क्या होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, कॉपी और पेन को ले लीजिए, नोट करते चलिएगा। देखिए पहले हम लोग बात करते हैं यार नेशनलिज्म क्या होता है। देखिए किसी भी वर्ड के पीछे यदि I S M यानी इज्म यदि सफिक्स के रूप में यूज हो जाता है तो वो एक आइडियोलॉजी बन जाती है। आइडियोलॉजी क्या होती है, मतलब कि कोई ऐसी चीज़ जिसे सभी लोग फॉलो करते हैं, जैसे नेशनलिज्म। तो नेशनलिज्म में हम, हमने क्या देखा, पहला है हमारा नेशनल, दूसरा फिर उसमें हमने सफिक्स जोड़ दिया इज्म। तो जब नेशनलिज्म हुआ मतलब कि किसी राष्ट्र का आइडियोलॉजी। अब राष्ट्र का आइडियोलॉजी मतलब कि राष्ट्रवादिता, यानी कि प्यारे बच्चों जब कभी भी एक कंट्री में, जब कभी भी एक कंट्री में कई लोग रहें और वो सब उस एरिया को एक अपनी कंट्री माने तो उसे हम लोग नेशनलिज्म कहते हैं। नहीं समझ में आया? चलिए कि और एग्जांपल की मदद समझते हैं। मान लीजिए प्यारे बच्चों कि जो आपका विलेज है या फिर आपका जो भी टाउन है वहाँ का एक अलग ही रूलर है, मतलब राजा है, ठीक है। अब वो राजा जहाँ तक क्या करता है, रूल करता है, तो वहाँ तक कि मान लीजिए सभी लोगों के कल्चर सेम है, मतलब कि सभी लोग कल्चर समझ रहे हैं ना, हाँ, तो सभी लोगों के कल्चर सेम है, सभी लोगों की बेसिक एक्टिविटी जैसे मान लीजिए एग्रीकल्चर है, यानी कि इस एरिया में जितना भी लोग रहते हैं सभी लोग एग्रीकल्चर करते हैं और उन लोगों की सेम कल्चर भी है, मतलब कि नहीं होता है सेम प्रकार के त्यौहार मनाते हैं इस एरिया के लोग, मतलब इस एरिया में जितना भी लोग हैं सभी लोग मान लीजिए कि सेम प्रकार के त्यौहार मनाते हैं, उनके सेम प्रकार के कल्चर है, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया, ये सब इन लोगों का ये एरिया वाला हो गया ना, समझ रहे हैं। तो उसी प्रकार से जब एक कंट्री में सभी लोगों के समान विचार होते हैं, ठीक है, और सभी लोगों के मतलब कि एक ही लोग वहाँ रहते हैं, ठीक है, सभी लोगों के कल्चर सेम होते हैं, तो उसी को हम लोग नेशनलिज्म कहते हैं। तो नेशनलिज्म एक ऐसी फीलिंग होती है, समझ रहे हैं ना, जिसमें नेशनल, अ, पूरे हमारे नेशन की बात की जाती है, ठीक है। और यहाँ पे कई लोग इस चैप्टर हम लोग देखेंगे कि कई लोग यहाँ पे सामने निकल करके आए हैं जो लोग अलग-अलग प्रकार से हमारे नेशन की डेफिनेशन देते हैं, जो कि अभी हम लोग आगे देखेंगे। अभी बेसिक सा आइडिया ले लेते हैं कि नेशनलिज्म क्या होता है। अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, फ्रेडरिक सरियू के बारे में। फ्रेडरिक सरियू एक फ्रेंच आर्टिस्ट थे। इन्होंने 1848 में एक प्रिंट यानी कि अपनी चार प्रिंट दी थी, उसमें से एक प्रिंट जो है, एक प्रिंट का फिगर वो ये है, देखिए।
अब इसमें वे क्या दिखाना चाहते हैं? इसमें हमें वे ये दिखाना चाहते हैं, पहली बात तो ये देखिए फ्रेटर्निटी, और आप लोग देख सकते हैं कि यार बहुत ही लंबी ट्रेन टाइप में, मतलब बहुत ही लंबे दूरी से लोग क्या कर रहे हैं, मार्च कर रहे हैं। कहाँ पे? यहाँ पे आने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये क्या है? ये हमारा स्टैचू ऑफ लिबर्टी है। जैसा कि हम लोग जानते ही हैं, जो स्टैचू ऑफ लिबर्टी है उसमें क्या होता है, मैन के राइट होते हैं, मतलब कि आपको ये, ये अधिकार है, आप ये कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ टॉर्च ऑफ इनलाइटमेंट होता है, ठीक है, जैसा कि हम लोगों ने देखा ही था। तो सभी लोग लिबर्टी पाना चाहते हैं और उसी के पीछे सभी लोग आ रहे हैं। तो इस पेंटिंग के जरिए जो फ्रेडरिक सरियू हैं वो हमें क्या दिखाना चाहते हैं? वो हमें ये दिखाना चाहते हैं कि सभी लोग फ्रीडम की बहुत ही मतलब फ्रीडम के प्यासे हैं, उन्हें फ्रीडम सभी को चाहिए और इसी खोज में सभी लोग क्या कर रहे हैं, निकल रहे हैं फ्रीडम के लिए। अब यहाँ पे इस आर्टिस्ट ने अलग-अलग प्रकार की कंट्री को उनके फ्लैग से रिप्रेजेंट किया, यानी उनके झंडों से रिप्रेजेंट किया। तो ये है हमारा फ्रेंच का फ्लैग जो कि लिबर्टी पा चुका है। और हाँ, एक चीज़ और, इस आपकी आप जब वर्ल्ड history पढ़ेंगे, मतलब जब आप लोग टेंथ की history पढ़ रहे होंगे, तो इसमें आप लोग को एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ देखने को मिलेगी कि जो कुछ भी होता है पहले फ्रांस में ही होता है। लगभग जो कुछ भी होता है पहले फ्रांस में ही होता है। जैसा कि हमने नाइन्थ में देखा था, फ्रेंच रिवोल्यूशन भी पहले कहाँ हुआ था, फ्रांस में ही हुआ था। सभी लोग लिबर्टी की मांग पहले कहाँ किए थे, फ्रांस में ही किए थे। फ्रांस में ही पहले कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची भी फॉर्म हुई थी। तो अक्सर चीज़ें पहले फ्रांस में ही होती हैं, ठीक है। और इस चैप्टर में आप लोगों को बहुत सारे डायलॉग्स भी मिलेंगे फ्रांस के ऊपर और बहुत सारे डायलॉग्स मिलेंगे। तो ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब देखिए, अब यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये है जर्मनी जो कि इस पे पहुँचने ही वाली है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे अलग-अलग टाइप के कंट्रीज़ हैं जो कि क्या कर रही हैं, जो कि ये कोशिश कर रही हैं कि यार हम भी लिबर्टी पा सके। लिबर्टी मतलब जानते हैं ना, फ्रीडम होता है, ठीक है, ताकि हम ये भी क्या कर सके, फ्रीडम पा सके, ठीक है। तो समझ में आ रहा है ना। अब यहाँ पे इन्होंने ये, ये कोई असली में विजन नहीं है, इन्होंने एक यूटोपियन विजन दिया है। अब यूटोपियन विजन एक इस प्रकार का विजन होता है, एक इस प्रकार का देखने का जरिया होता है कि मान लीजिए वो हो नहीं सकता, मतलब वो हुआ नहीं है, पर शायद वो फ्यूचर में हो जाए। जैसे अब यूटोपियन विजन क्या है, जैसे कि मान लीजिए मैं ये कहता हूँ कि शायद फ्यूचर में हमारे चैनल के पास आ सकते हैं टेन के या फिर फिफ्टीन के सब्सक्राइबर आ सकते हैं, तो ये मेरा यूटोपियन विजन है, ठीक है, ये मेरा यूटोपियन विजन है। आपका यूटोपियन विजन क्या है? आपका यूटोपियन विजन इसी तरह से कुछ भी हो सकता है। तो ऐसा विजन जो इस समय नहीं है पर शायद वो फ्यूचर में हो जाए, तो उसे हम लोग कहते हैं यूटोपियन विजन। समझ में आया? तो यहाँ पे इन्होंने ये फ्रेडरिक सरियू ने ये हमें दिखाया है कि शायद फ्यूचर में जो कंट्रीज़ हैं वो क्या हो सके, जो यूरोप की जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो यूनाइट हो सके। और यहाँ पे इन्होंने गॉड का भी यहाँ पे यूज किया है। अब देखिए जो हेवन है, यानी कि यहाँ पे जो स्वर्ग है, मान लीजिए वहाँ से क्या है, गॉड जो है वो सभी लोग इसे देख रहे हैं और गॉड भी क्या कर रहे हैं, फ्रेटर्निटी यानी भाईचारा का मैसेज दे रहे हैं, ठीक है। मतलब कि सभी लोग एक साथ रहे हैं, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे फ्रेडरिक सरियू दिखाना चाहते हैं। और यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात यह है कि आप लोग यहाँ देखें कि राजा को जितना भी मुकुट वगैरह हैं वो सभी यहाँ पे गिरा हुआ है, मतलब जितने भी राज, राज, राजाओं की सामानें होती थी वो सब यहाँ पे गिरी पड़ी हैं। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पे जितने भी राजा के रूल हैं उन्हें ख़त्म कर दिया है और सभी लोग अब लिबर्टी को पाना चाहते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो यही हमें समझाना चाहते हैं कौन, फ्रेडरिक सरियू। तो मुझे उम्मीद है आप लोग समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब देखिए यहाँ पे अब हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, नेशन की डेफिनेशन के बारे में। तो जब हम लोग बात करते हैं नेशन के बारे में तो कई लोग निकल करके आते हैं नेशन की डेफिनेशन देते हैं, जिसमें से सबसे फेमस डेफिनेशन है रेनान की, ठीक है। रेनान क्या कहते हैं, एक नेशन तब फॉर्म होता है जब उस नेशन में कॉमन लैंग्वेज हो, रेस हो, रिलीजन हो और टेरिटरी हो। मतलब कि एक मान लीजिए ये हमारा है छोटा सा इलाका, अब इसमें कॉमन रेस के लोग रहते हैं, मतलब कि सेम प्रजाति के लोग रहते हैं, ठीक है। अब इन लोगों की एक सेम लैंग्वेज भी है, सेम कल्चर भी है और ये लोग इतने ही टेरिटरी में रहते हैं, मतलब इतने ही इलाके में रहते हैं, तो ये हमारा नेशन हो गया। और इस इन लोगों के अंदर जो फीलिंग होती है कि भैया ये हमारा नेशन है, हमारा नेशन सबसे अच्छा है, हमें इससे लगाव रहना चाहिए, हमें इससे प्रेम करना चाहिए, हम अपने नेशन के मतलब भक्त हैं तो हम इसके देशभक्त हैं, तो ये सब वाली जो फीलिंग आ जाती है वो होती है नेशनलिज्म। तो नेशनलिज्म एक फीलिंग होती है जो कि नेशन के लोगों की फीलिंग होती है, मतलब कि जो नेशन के लोग हैं ये अगर ये कहें कि देखो भैया ये मेरा देश है, मैं यहाँ पे रहता हूँ, मेरा देश बहुत अच्छा है और मैं अपने देश से बहुत ही प्रेम करता हूँ, तो ये क्या है, ये नेशनलिज्म की फीलिंग है, ठीक है। अब नेशनलिज्म और नेशन दोनों ही बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग ये समझ सकते हैं कि ये जो पूरा चैप्टर है इसमें अब हम लोग क्या बात करने वाले हैं, चलिए उसे भी देख लेते हैं। इस पूरे चैप्टर में अब देखिए, अब से इस पूरे चैप्टर हम लोग क्या बात करेंगे। सबसे पहली बात हम लोग ये बात कर रहे होंगे कि किस प्रकार से जब फ्रेंच रिवोल्यूशन हुआ हुआ था ना नाइन्थ में, अरे भैया मतलब नाइन्थ में हमने पढ़ा था ना, तो नाइन्थ में जब हमने फ्रेंच रिवोल्यूशन भैया कर लिया तो उसके बाद में क्या होता है फ्रांस का, भैया फ्रेंच रिवोल्यूशन हो गया, ठीक है। उसके बाद भी कई सारी दिक्कतें आई थी, जैसे नेपोलियन बोनापार्ट वगैरह आए थे, उन्होंने पूरा तबाही मचा दी थी यहाँ पे, तो उसके बारे में हम लोग देखेंगे। और किस प्रकार से लोगों को यूनाइट किया जाता था। अब ऐसा तो है नहीं कि भैया हम भैया हमने एक कंट्री बना ली, इसका नाम रख दिया फ्रांस, अब इसमें सभी लोग एक दूसरे से प्रेम ही करेंगे। अब इसमें तो ऐसा भी होगा जो रिच रहेंगे यानी कि जो अमीर रहेंगे वो गरीब को दबा भी सकते हैं, ठीक है। फिर से वही वाली फीलिंग आ सकती है, मतलब कि देशभक्ति वाली फीलिंग लाना भी बहुत ज़रूरी बात है, ठीक है। तो इन सभी कोशिशों को यहाँ पे हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट यानी कि हमारे पहले टॉपिक के बारे में कि हमने पीछे क्या पढ़ा, अब आगे क्या पढ़ेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहाँ पे आप लोग जा करके उसे देख सकते हैं।